हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल Target B.Ed में। तो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे Piaget steps of cognitive development. पिछले वीडियो में मैंने स्टेजेस बताई थी Piaget की कौन कौन सी 4 स्टेजेस हैं। अगर आप देखना चाहते हैं मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप जाके देख सकते हैं। अभी हम पढ़ेंगे प्रोसेस या फिर Piaget steps of cognitive development. तो आइए बिना टाइम के वेस्ट किए हुए स्टार्ट करते हैं। Let's start. सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ बेसिक कंपोनेंट्स क्या हैं Piaget's कॉग्निटिव थ्योरी के। ये देखिए, ये कंपोनेंट्स समझने बहुत ही ज़रूरी हैं। आप चाहे स्टेजेस करें या स्टेप्स करें या प्रोसेस, जो भी इस थ्योरी के बारे में अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो ये कुछ डेफिनेशंस हैं जो आपको, टर्म्स हैं जो आपको पता होने चाहिए। एक बार आपको समझ में आ गई तो आप अपने आप बना के लिख सकते हैं। स्कीमास क्या होते हैं, Adaptation क्या होता है, Assimilation क्या होता है और Accommodation क्या होता है। तो डिटेल में एक एक करके हम समझेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल स्कीमास क्या होता है। स्कीमास मैंने थोड़ा सा आपको पिछले वीडियो में भी बताया था। Schema होता है किसी भी चीज़ की इमेज या किसी भी चीज़ की एक परछाई जिसे हम बोलते हैं, हम अपने दिमाग में बना लेते हैं। किसी चीज़ को हमने देखा, जैसे बहुत छोटा बच्चा होता है, डॉग को देखा, उसको बताया गया ये 4 लेग्स वाला प्राणी है, भौंकता है, तो ये डॉग है। वो डॉग की इमेज उसके दिमाग में बन जाएगी। टेल है, 4 लेग्स है और फरी है, उसकी इमेज बन जाएगी, डॉग है। किसी भी चीज़ को लगा लो, काउ को लगा लो, हॉर्स को लगा लो या कोई और इमेज लगा लो, कार जो टॉयज़ होते हैं बच्चों के उसकी इमेज लगा लो, मतलब जो भी चीज़ें बच्चे के सामने आती जाती है और उसको पेरेंट्स बताते हैं कि ये ये चीज़ है, तो उसकी इमेज बच्चे के दिमाग में बन जाती है, उसको हम बोलते हैं स्कीमास। पढ़ लेते हैं एक बार क्या लिखा है। A schema is a mental representation that enables us to organise our knowledge into categories. Different different categories में हम अपने स्कीमास जमा करते जाते हैं। ये एनिमल्स हैं, ये ऑब्जेक्ट्स हैं, डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज में। We use our schemas to learn and think more quickly. जब भी हमें दोबारा कोई वो चीज़ हमारे सामने आती है तो हम अपने Schema से एकदम से रिकॉल कर लेते हैं, अच्छा ये ये चीज़ है। There are many types of schemas including object, person, social, event, role, self schemas. There are n number of things. ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं Adaptation क्या होता है।
Adaptation एक सिंपल सी टर्म है, अडेप्ट करना अपने आप को। आप किसी भी एनवायरनमेंट को अपने आप को अडेप्ट कर लेते हैं। आप अगर किसी बहुत ही गर्म इलाके में रहते हैं तो आप उस मौसम के हिसाब से अपने आप को अडाप्ट कर लेते हैं। अगर कोई किसी बहुत ही ठंडे इलाके में रहता है तो वो उसी मौसम के हिसाब से अपने आप को अडाप्ट कर लेता है। मतलब कहने का मतलब है एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग इंसान अपने आप को जो अडाप्ट कर लेता है, that is adaptation. Adaptation is a term referring to the ability to adjust to new information and experiences. कोई बहुत गर्म इलाके में रहता है, फिर उसके बाद वो किसी एकदम से किसी ठंडे इलाके में चला जाता है, तो एकदम से अडाप्ट नहीं करेगा, धीरे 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 वो उस मौसम को अडाप्ट करने लगेगा और उसको आदत हो जाएगी उस मौसम की। Through adaptation we are able to adopt new behaviours that allow us to cope with change. Change के साथ धीरे धीरे हम यूज टू होने लगते हैं। The adaptation process itself can occur in two ways. Adaptation के आगे दो सब पार्ट्स हैं, that is assimilation and accommodation. Assimilation क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है। In assimilation people take in information from the outside world and convert it to fit in their with their existing ideas and concepts. देखो, जैसे मैंने आपको डॉग का एग्जाम्पल दिया था, बच्चे ने एक Schema बना लिया था, उसको बताया गया था ये फोर लेग्स का कोई जीव है जिसकी एक पूंछ है, ये कुत्ते जैसा दिखता है, तो ये this is a dog. तो उसके बाद उसने दोबारा से कुछ टाइम बाद, एक दो महीने बाद उसने दोबारा कोई डॉग देखा जिसका हाइट थोड़ा सा डिफरेंट था, जिसका कलर थोड़ा सा डिफरेंट था, तो उसको लगा कि ये क्या है, ये तो उसके जैसा नहीं है जो उसने देखा था। पर फिर उसको बताया गया कि नहीं बेटा, डॉग ऐसे भी होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज होती हैं डॉग्स की। तो उसने उसको अपने पुराने वाले Schema में एडजस्ट कर लिया, एसिमिलेट कर लिया कि अच्छा ऐसे भी डॉग्स होते हैं। When encountering new information, it can sometimes be readily assimilated into an existing schema. एक और एग्जांपल देखती हूँ, जैसे बच्चा किसी गांव में, विलेज में रहता है या किसी छोटी स्टेट में रहता है, मतलब कहीं भी रहता है, वहाँ पे उसके शहर में, गांव में वाइट या ब्लू कलर की बसेस चलती हैं सिर्फ। तो उसने बच्चे ने वैसे ही बसेस देखी हुई हैं। फिर वो किसी मेट्रो शहर में आता है, बड़े शहर में आता है, वहाँ आके देखता है कि ये तो बहुत ही डिलक्स टाइप बसेस हैं, ग्रीन कलर की, रेड कलर की, अलग अलग बसेस हैं। तो मतलब उसको पता नहीं है कि ये क्या है, ऐसी भी बसेस होती हैं। उसको पता है नहीं ये भी ऐसी भी बसेस होती है, एसी बसेस है, ये वोल्वो बसेस है, ये डीलक्स बसेस है, ऐसी भी बसेस होती हैं। तो उसने अडाप्ट कर लिया कि अच्छा ऐसी भी बसेस होती हैं। तो अपने पुराने जो Schema थे उसमें ही उसने एक और इन्फॉर्मेशन डाल ली, एसिमिलेट कर लिया कि ऐसे भी बसेस होती हैं, ऐसे भी डॉग्स होते हैं।
When information fits easily into an existing category, जब इंफॉर्मेशन आसानी से आपकी पुराने Schema में ऐड हो जाए, it can be quickly and easily assimilated into your mind, तो उसको हम कहते हैं एसिमिलेशन। I hope आपको समझ आ गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं accommodation. Accommodation is a term developed by Jean Piaget to describe the process in which we modify existing cognitive schemas in order to include new information. अब क्या हुआ, बच्चे ने कुछ दिनों बाद कैट को देखा। कैट उसने उससे पहले कभी देखी नहीं थी, वो भी वैसी प्यारी सी फरी सी है, फोर लेग्स हैं, एक टेल है। तो उसने कहा ये भी डॉग है। तो मम्मा ने बताया नहीं बेटा ये डॉग नहीं है, ये कैट है। Cat is a different animal. Dog bark करता है, कैट म्याऊं म्याऊं करती है, तो दोनों में डिफरेंस है। वो डॉग था, ये कैट है। तो ये थोड़ा सा डिफिकल्ट हो, वो पुराने वाले Schema में ऐड नहीं कर पाएगी। पुराने वाले Schema में तो डॉग्स की कैटेगरीज थी, अभी ये नई कैटेगरी आ गई है, कैट की कैटेगरी आ गई है। तो उसको एक नया Schema अपने दिमाग में बनाना पड़ेगा, एक नया इन्फॉर्मेशन अपने दिमाग में बनाना पड़ेगा। तो that is accommodation. जब हम अपने किसी न्यू इन्फॉर्मेशन को अपने दिमाग में ऐड करते हैं, accommodation is a term in which we modify existing cognitive schemas in order to include new information. उसने अपने डॉग वाले इंफॉर्मेशन में एक ये चीज़ मॉडिफाई कर ली कि डॉग्स बार्क करते हैं और कैट्स म्याऊं म्याऊं करती हैं, तो कैट्स अलग कैटेगरी में है, तो वो होता है Accommodation. अकोमोडेट कर ली उसने नई इंफॉर्मेशन अपने ब्रेन में। अभी देख लेते हैं process that enable transition from one stage to another. अभी एसिमिलेशन से Accommodation तक जाने में ना एक प्रोसेस पूरा होता है। क्या प्रोसेस होता है हम एक बार ध्यान से सुनेंगे। इक्विलिब्रियम कब आता है? इक्विलिब्रियम बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसमें आप ध्यान से सुनिए। Equilibrium occurs when a child schemas can deal with most new information through assimilation. जब उसने डिफरेंट तरह का डॉग देखा था और उसने उस चीज़ को एसिमिलेट कर लिया था कि अच्छा ऐसे भी डॉग होते हैं, तो एक इक्विलिब्रियम का स्टेज आ जाता है। उसको समझ में आ गया ऐसे भी डॉग होते हैं, इक्विलिब्रियम का स्टेज आ गया और उस इंफॉर्मेशन को उसने एसिमिलेट कर लिया। However, an unpleasant state of disequilibrium occurs when new information cannot be fitted into the existing schemas. Disequilibrium का स्टेज कब आता है कि जब नया इन्फॉर्मेशन, जब उसने कैट को देखा तो नया इन्फॉर्मेशन जब देखा तो वो उसको अकोमोडेट नहीं कर पा रही है अपने पुराने स्कीमाज में, तो डिसइक्विलिब्रियम आ गया दिमाग में, दिमाग घूम गया कि ये क्या चीज़ है, तो तब डिसइक्विलिब्रियम आ गया। तो फिर उसको समझाया गया कि नहीं बेटा ये कैट्स हैं, ये इसकी ये कैटेगरीज होती हैं, ये डॉग्स हैं, ये इनकी ये कैटेगरीज होती हैं। तो फिर धीरे धीरे इक्विलिब्रियम आता है, उस चीज़ को अकोमोडेट करते हैं। Equilibration is the force which drives the learning process. Equilibrium help करता है लर्न करने में चीज़ों को। As we do not like to be frustrated and will seek to resolve balance by mastering the new challenge. हम उस चीज़ को, हम कंफ्यूज नहीं होना चाहते, तो हम उस चीज़ को अपने दिमाग में बिठा लेते हैं कि अच्छा ठीक है, ये कैट है और वो डॉग था। कैट की अलग लैंग्वेज होती है, डॉग की अलग लैंग्वेज होती है, तो हम थोड़ा सा अपने दिमाग में एक डिफरेंस बना के उसको समझ लेते हैं और बिठा लेते हैं। Once the new information is acquired, the process of assimilation with the new schema will continue until the next time we need to make an adjustment to it. ये जो प्रोसेस है ये ऑनगोइंग प्रोसेस है। फिर से इक्विलिब्रियम आएगा, फिर से assimilation होगा, फिर से न्यू सिचुएशन आएगी और फिर से डिसइक्विलिब्रियम हो जाएगा। तो ये प्रोसेस ऑनगोइंग प्रोसेस है, ये चलता रहता है। अभी जैसे मैंने आपको बसेस का एग्जांपल दिया, बसेस में बच्चे ने अलग तरह की बस देखी, उसके बाद मान लो उसने उसको मेट्रो में ले गए, मेट्रो ट्रेन उसने नहीं देखी थी कभी अपने शहर में, तो ये तो बिल्कुल ही अलग चीज़ थी, दिमाग घूम गया, डिसइक्विलिब्रियम का स्टेज आ गया। फिर उसको बताया गया कि नहीं ये ट्रेन है, ये लोकल ट्रेन है, ये जो पटरी पे चलती है, बसेस रोड पे चलती है। तो धीरे धीरे इक्विलिब्रियम का स्टेज आने लगा कि अच्छा ये मेट्रो ट्रेन्स हैं, वो उसके दिमाग में एक नया Schema बन गया और उसने अकोमोडेट कर लिया कि बसेस की ये कैटेगरी होती है, ट्रेन्स की अलग कैटेगरीज होती है। I hope आप लोग को समझ आ गया होगा। इसमें बस एक बार अगर आपने समझ लिया तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। फिर भी अगर कोई डाउट है, किसी भी चीज़ में कोई डाउट है, आप प्लीज़ मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, मैं पूरी कोशिश करूँगी आपकी हेल्प करने की। So thank you so much for watching, have a nice day, good bye.